सुप्रीम कोर्ट ने चाइल्ड पोर्नोग्राफी के संबंध में नई गाइडलाइंस जारी की हैं। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक बच्चों से जुड़ा पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखना या डाउनलोड करना कानूनन अपराध है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी कंटेंट को देखना या डाउनलोड करना पॉक्सो एक्ट और I T law के तहत अपराध है। सुप्रीम कोर्ट ने मद्रास हाई कोर्ट का वो फैसला पलट दिया है जिसमें बच्चों से जुड़े पोर्नोग्राफी कंटेंट को देखने या डाउनलोड करने को अपराध नहीं माना गया था।
सारे केस झूठे लगा लगा रहे।
इसी साल की शुरुआत में मद्रास हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने अट्ठाईस साल के एक ऐसे शख्स के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई को रद्द कर दिया था जिसने अपने फोन में बच्चों से जुड़े पोर्नोग्राफिक वीडियो डाउनलोड किए थे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी कंटेंट को स्टोर करना भी पॉक्सो एक्ट के अंतर्गत अपराध है। इस फैसले के बारे में सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट एच एस फुल्का ने और जानकारी दी।
सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बहुत ही लैंडमार्क फैसला दिया है। दुनिया में पहली बार ये इस तरह से जो बच्चों की अश्लील वीडियोस बना के इंटरनेट पे डाली जाती हैं, देखी जाती हैं, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने पूरा एनालाइज किया है और उनको एनालाइज करके ये कहा है कि ये एक सोसाइटी के लिए बहुत ही बड़ी शर्म की बात है कि बच्चों की अश्लील वीडियोस किसी भी तरह की जो वो इंटरनेट पे डाली जाए और वो लोग उसको देखें। और आज सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि सिर्फ उसको बच्चों की अश्लील वीडियो को डाउनलोड करके देखना जुर्म है। कोई अगर मद्रास हाई कोर्ट ने ये कहा था कि अगर कोई आगे नहीं भेजता, सिर्फ देखता है तो वो जुर्म नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आज मद्रास हाई कोर्ट के ऑर्डर को कहा है कि मद्रास हाई कोर्ट ने ज़बरदस्त गलती की है ये ऑर्डर देके।
सुप्रीम कोर्ट के chief justice D Y Chandrachud और जस्टिस बी परदीवाला की बेंच ने दो सौ पन्नों का अपना फैसला सुनाया। इस फैसले में पॉक्सो एक्ट के सेक्शन पंद्रह को और विस्तार दिया गया, जिसके तहत बच्चों से जुड़े पोर्नोग्राफिक कंटेंट को स्टोर करने पर सजा का प्रावधान है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि इस तरह के वीडियो अगर डाउनलोड होते हैं तो उन्हें तुरंत डिलीट करना होगा और उसकी रिपोर्ट भी करनी होगी। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि मान लीजिए कोई शख्स वीडियो को डाउनलोड नहीं करता है, लेकिन उस तरह के वीडियो अक्सर इंटरनेट पर देखता है, ऐसे मामले में भी ये अपराध माना जाएगा। इसके साथ ही मान लीजिए अगर किसी शख्स के मोबाइल पर कोई अनजान लिंक आता है और वह उसे ओपन करता है, जिससे चाइल्ड पोर्नोग्राफी से जुड़ा कंटेंट मोबाइल में आ जाता है, इस केस में उस कंटेंट को तुरंत डिलीट करना होगा और साथ ही साथ उसकी रिपोर्ट भी करनी होगी।
साथ में उन्होंने ये भी लिखा है अगर किसी ने गलती से वीडियो डाउनलोड कर ली तो उसको उसी वक्त डिलीट करो, और अगर आपने डिलीट नहीं किया तो और साथ में रिपोर्ट नहीं किया कि ये वाला इंसान ये कोई जो आपको भेज रहा है कि ये ऐसी ऐसी गलत वीडियो भेज रहा है, वो रिपोर्ट भी नहीं किया तो भी ये जुर्म बनेगा।
इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने संसद को सुझाव दिया है कि पॉक्सो एक्ट में बदलाव के लिए एक कानून लाया जाए। इसमें चाइल्ड पोर्नोग्राफी की जगह child sexual exploitative and abusive material यानी C S E A M लिखे जाने की सलाह दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने बाकी सभी कोर्ट को चाइल्ड पोर्नोग्राफी शब्द न इस्तेमाल करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने कहा कि अगर कोई अभियुक्त एफ I R दर्ज होने से पहले अपने फोन से इस तरह की सामग्री को डिलीट कर देता है, तब भी उसके खिलाफ सेक्शन पंद्रह के तहत मामला दर्ज हो सकता है। इस मामले में सजा की बात करें तो National Human Rights Commission India की रिपोर्ट बताती है कि बच्चों के पोर्नोग्राफिक कंटेंट के मामले में पांच साल की सजा और जुर्माने का प्रावधान है। ये सजा बढ़कर सात साल भी हो सकती है। बाकी आपका इस खबर पर क्या विचार है, हमें कमेंट में बताएं और देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए Varta चौबीस News चैनल को सब्सक्राइब करें।
आप देख रहे हैं Varta चौबीस।